तो प्रिय मित्रों, मॉडल प्रश्न पत्र नंबर तीन, इसका मैंने खंड अ जो है ये मैं आपको पहले करा चुका हूँ। खंड ए के ये सारे क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ पहले। आज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ खंड ब, ठीक है, ताकि वीडियो बहुत बड़ा नहीं हो इसके लिए मैंने इसको दो पार्ट में कर दिया है। तो खंड ब के अंदर मैं आज स्टार्ट कर रहा हूँ। ये दसवीं क्लास के सभी स्टूडेंट्स के लिए, जो भी आरबीएससी और सीबीएसई दोनों तरह के स्टूडेंट्स के लिए हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये सारे क्वेश्चन, ये जो एक्सीलेंट की जो है अपने टेस्ट सीरीज़ आपके प्रश्न पत्र जो डेस्क वर्क है उसका है। तो मैं आज खंड ब ले रहा हूँ और ताकि आप इसको सही ढंग से कर लें और एग्ज़ाम में आप अच्छा करके आएँ। तो आपको अब बिल्कुल टेंथ क्लास के अंदर डरने की ज़रूरत नहीं है, आप फ्री माइंड एग्ज़ाम देने जाएंगे अगर आप ये वीडियो ठीक से देख लेंगे और ये प्रश्न ठीक से करके चले जाएंगे। सभी टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो समर्पित है। तो लीजिए हम स्टार्ट करते हैं आज खंड ब का क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन कह रहा है यदि म स एक सौ पैंतीस दो सौ पच्चीस बराबर पैंतालीस तो ल स एक सौ पैंतीस दो सौ पच्चीस का मान क्या होगा। देखिए कुछ नहीं, आपको मालूम है कि दो संख्याएं आपके पास दे रखी है, ए इंटू बी बराबर उनका एलसीएम इंटू उनका एचसीएफ। आपको मोटी मोटी सूचनाएं लेकर के सवाल को पूरा कर लेना है। ए आपके पास में 135 है, बी आपके पास में 250 है और एलसीएम आपको पूछा है और एचसीएफ आपके पास 45 है। आपको कुछ नहीं करना, ये एलसीएम बराबर क्या करना है, ये 45 जो है इसके बटे में चले जाएंगे, 135 इंटू दो सौ पच्चीस बटा पैंतालीस, बस ये आप। और अगर ध्यान से आप देखें तो 45 से ये आराम से कट रहा है और भले आप इसको 15 से काटते, पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस, ये तीन से ये कट गया तीन बार। अब इसको आप इससे गुणा कर लें तो आपके जो फाइनली आंसर आएंगे वो क्या आ जाएंगे, इनका एलसीएम एल सी एम बराबर तीन से गुणा कर लें, तीन दूनी छः यानी कि छः सौ पिचहत्तर इसका सही आंसर आ जाएगा। ये आपके इसका चौथा वाला क्वेश्चन हो जाएगा। मेरे हिसाब से ये दो नंबर आप आराम से अपनी जेब में रख सकते हैं। क्वेश्चन फाइव कह रहा है बहुपद पी एक्स बराबर दो x square minus x minus छः के शून्य ज्ञात कीजिए तथा शून्यकों और गुणांकों के बीच के संबंध को सत्यापित कीजिए। देखिए ये जो आपके क्वेश्चन नंबर फाइव है, बहुपद दे रखा है पी एक्स बराबर दो x square minus x minus छः, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो अपने को इसके अंदर क्या निकालना है, शून्यक। तो शून्यक के लिए आपको मालूम है कि क्या करना पड़ता है, पी एक्स बराबर जीरो, और उस केस में आप इसको दो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स बराबर छः कर दें, बराबर माइनस छः बराबर जीरो कर दें, और अब इसके आप गुणनखंड कर लें, ठीक है। भले तो गुणनखंड करें और भले आप श्रीधराचार्य सूत्र लगा लें, ठीक है। तो गुणनखंड करेंगे तो ये टू एक्स स्क्वायर माइनस क्या बनेगा इसके टुकड़े, ये देखिए चार और तीन बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर चार, देखो छः दूनी बारह माइनस के, तो चार तेरे बारह प्लस के हो रहे हैं, ठीक है। तो आप एक काम करें, ये माइनस लाना है तो बड़े पद का चिन्ह, ये चिन्ह बड़े पद के लगता है तो ये प्लस कर लें बस। अब आपको इसके अंदर दो एक्स कॉमन ले लो, तो यहाँ एक्स बचा, यहाँ कितना दो रहा है ना, और फिर यहाँ ये तीन कॉमन ले लें तो एक्स माइनस तीन से ये दो बार जीरो, तो ये आपके एक्स माइनस दो और दो एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, तो इससे आपके ये दोनों अलग अलग ज़ीरो कर लें आप, एक्स माइनस दो बराबर जीरो और दो एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, तो ये इससे तो आपके एक्स बराबर क्या आ जाएगा दो, ठीक है, और इससे आपके क्या आएगा दो एक्स बराबर माइनस तीन और एक्स बराबर माइनस तीन बटा दो। यानी एक तरह से ध्यान से देखना, इसका जो हल है शून्य कहो जिसको, तो ये आपके हो जाएगा दो और माइनस तीन बटा दो, ठीक है। अब आपको ध्यान देना है कि ये जो है शून्यकों और गुणांकों के बीच संबंध की बात कर रहा है। एक तरह से ये तो आपके हो गया अल्फा और ये हो गया बीटा, ठीक है। तो अब आपको मालूम है कि alpha plus beta equal to क्या होता, माइनस बी अपॉन ए। तो अल्फा प्लस बीटा आप इधर रख लें, ये दो प्लस तीन बटा दो और इधर माइनस और बी क्या है आपके, ये बी माइनस का वन और अब अपॉन ए, तो ये टू। आप इसको हल कर लें तो ये कितना आ रहा, देखो दो दूनी चार माइनस तीन बटा दो और इधर माइनस माइनस प्लस एक बटा दो, तो ये चार में से तीन गया आपके एक बचा और इधर भी एक बटा दो। तो देखिए ये शून्यांकों के जो संबंध वाली बात है ना, शून्यकों और गुणांकों के बीच का संबंध है, तो ये देखिए मूलों का या शून्यकों का योग माइनस बी अपॉन ए होता है, तो देखो दोनों बराबर हो गए। अब ऐसे ही एक और क्या अपन जानते हैं अल्फा बीटा, तो अल्फा बीटा के लिए होता है सी अपॉन ए, तो अल्फा आपके कितना है दो और बीटा आपके पास में है माइनस तीन बटा दो, तो ये सी अपॉन ए, तो सी आपके पास में क्या माइनस छः और ए आपके पास दो, दोनों तरफ हल करो आप, दो से दो कटा माइनस तीन और दो से ये कट गया कितने बार, तीन बार, तो ये देखो माइनस तीन इक्वल टू माइनस तीन, तो हमारे ये शून्यकों और गुणांकों के बीच संबंध भी अपन ने सत्यापित कर लिया, ये अपने दो नंबर अपनी जेब में।
अगला क्वेश्चन कह रहा है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। ठीक है, तो अपन पहला देखिए x और x प्लस वन, ये हमारे दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक हो गए। और ये कह रहा है कि इनके वर्गों का योग यानी कि एक्स स्क्वायर और x plus one whole square, ये कितना होगा, तीन सौ पैंसठ। अब इसको अपन हल कर लेते हैं। तो देखिए एक्स स्क्वायर और एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर क्या लिखा, x square plus two x plus one बराबर तीन सौ पैंसठ। फिर ये एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर दो एक्स स्क्वायर हो गए, ये टू एक्स माइनस तीन सौ चौंसठ कैसे हुए, ये इधर पक्षांतर किया तो एक में से इसको घटाएंगे तो माइनस का तीन सौ चौंसठ आएगा। अब आप देखो सब में से दो कॉमन आ रहे हैं, तो ये एक्स स्क्वायर, ये एक्स और इसमें से दो कॉमन ले तो इसमें दो भाग में चला जाएगा। तो ये फाइनली क्या बना, x square plus x minus एक सौ बयासी बराबर जीरो। इस दो को अपन क्या लिखेंगे, नॉट इक्वल टू जीरो। अब इसके गुणनखंड करें तो ये गुणनखंड वाला थोड़ा मामला आपको आना चाहिए। देखिए ये संख्या आपको अगर पता हो तो तेरह इंटू चौदह करने से आपके एक सौ बयासी आ जाएगा। आप श्रीधराचार्य से भी इसको कर सकते हैं। तो ये आपके चौदह एक्स, तेरह एक्स और माइनस एक सौ बयासी बराबर जीरो। अभी यहाँ प्लस का वन लाना है तो मैं इसको प्लस कर लेता हूँ ताकि चौदह में से तेरह गए तो एक रह जाएगा और दोनों का गुणा करें तो वापस अपने एक सौ बयासी आ जाएंगे माइनस में। तो ये ऐसा जब आए, जब यह गुणांक एक हो तो आपको डायरेक्ट ही इसको कैसे करना है, ये प्लस के चौदह है तो गुणनखंड हो जाएंगे एक्स प्लस चौदह, ये माइनस के तेरह है तो एक्स माइनस तेरह बराबर जीरो। आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, ध्यान रखना। जब कब, जब यह एक्स स्क्वायर का गुणांक एक हो तब खाली इन पदों को लेकर के और सीधा सीधा आप x बराबर तो माइनस का चौदह और दूसरा हो जाएगा आपके प्लस का तेरह, ये आपके अल्फा और ये बीटा। अब आपके पूर्णांक जो कह रहा है इसने क्या कहा था सबसे पहले कि धनात्मक पूर्णांक, तो आप इसको तो आप क्रॉस कर दें, केवल ये रहेगा आपके, तो x बराबर तेरह, ठीक है, तो आपके जो पहला पूर्णांक है वो तो तेरह हो जाएगा और दूसरा पूर्णांक है वो क्या हो जाएगा, तेरह प्लस एक बराबर चौदह। इन दोनों का वर्गों का योग जो है आपके वो कितना आएगा, तीन सौ पैंसठ। ये इसका आंसर है। फिर आप अगला क्वेश्चन देखें, कह रहा है बिंदु सातवां क्वेश्चन, ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहां ए बी एक वृत्त का व्यास है, ठीक है, और आ, केंद्र जिसका दो माइनस तीन है और बी के निर्देशांक आपके एक चार दे रखे हैं। आप देखिए क्वेश्चन नंबर सात, सबसे पहले तो आप इसका फटाक से वृत्त बना लें। ये वृत्त बनाया, ये इसका केंद्र और ये इसने कहा कि ए बी वृत्त का व्यास है, ठीक है, तो ये ए, ये बी और ये इसका केंद्र है और केंद्र इसने क्या कहा, केंद्र दो तीन है, ध्यान देना दो माइनस तीन हो गया केंद्र। और इसने कहा कि ए के निर्देशांक आपको ज्ञात करने एक्स वाई लिख देते हैं और बी के दे रखे हैं एक चार। अब अगर ध्यान से देखो कितना टेक्निकल क्वेश्चन है, ये मध्य बिंदु है इस ए बी का, तो सीधा सीधा मध्य बिंदु आपको पता है मध्य बिंदु होता है x one plus x two upon two, y one plus y two upon two. तो इसने क्या किया, x one plus x two, यानी कि देखो ये एक्स वन ये एक्स टू, तो ये एक्स प्लस एक बटा दो comma y plus y, y one आपके वाई हो गया और वाई टू क्या आपके चार बटा दो, और ये मध्य बिंदु आपके किसके दो माइनस तीन के बराबर है। बस आप इसको इसके बराबर कर दें, इसको इसके बराबर कर दें, तो ये x plus one upon two equal to और y प्लस चार upon two equal to minus तीन। बस इसको हल कर लें आप, कुछ नहीं करना ये इसके अंदर। तो ये क्या हो जाएगा, दो इधर वज्र गुणे में भेज दो, x प्लस वन ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन फोर, तो आपके x equal to four minus एक यानी कि ये थ्री, और इधर y प्लस फोर दो का इधर गुणा करो तो माइनस का छः, y बराबर चार उधर भेज दो, माइनस चार माइनस छः, तो ये y इक्वल टू माइनस का दस। तो अब आपके ये इसने जो पूछा था b के निर्देशांक, तो b के क्या आ गए थ्री और माइनस टेन। बी के नहीं ए के ज्ञात करना है ना, बी तो देर क्या था, ये ए के आ गए, ए के पूछा ना इसने ये, इसलिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है, देखो उन्नयन अवनमन वाला सरल प्रश्न है बिल्कुल। एक ऊर्ध्वाधर मीनार क्षैतिज तल पर खड़ी है और इसके ऊपर एक छः मीटर ऊंचा झंडा लगा है। तल के किसी बिंदु के से झंडे के पाद और शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः 30 डिग्री और 45 डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। कोई दिक्कत नहीं है, अपन एक काम करते हैं, ये आपके मीनार, ठीक है, और मीनार के ऊपर एक झंडा लगा हुआ है, लिखा ना, इसके ऊपर 6 मीटर ऊंचा एक झंडा लगा है। तो अपन एक काम करते हैं, यहाँ से यहाँ तक ये इसका झंडा मान लेते हैं, ठीक है, ये वाला, तो ये इसका बेस है। अब आप इसको इससे और इसको इससे मिला लें, कोई दिक्कत ही नहीं, ठीक है। अब इसमें आप क्या करें, ये तो लिख दें आप P, ये लिख दें आप A, और ये आपके हो जाएगा B, और ये हो जाएगा C। और इसने कहा कि ये तो आपके 6 मीटर है, ध्यान रखना यहाँ से यहाँ तक। और इसने पूछा क्या मीनार की ऊंचाई, तो अपन इसको H लिख देते हैं, ठीक है। और दोनों के जो कोण दे रखे हैं क्या 30 डिग्री और 45 डिग्री, ध्यान देना। तो ये तो हो गया आपके 30 डिग्री और ये पूरा हो गया कितना 45 डिग्री। हमारा काम कंप्लीट है, इसको भले आप x मान लें, ठीक है। तो अब इसके अंदर देखिए दो स्टेप में करना होगा। क्वेश्चन नंबर आठ, फर्स्ट स्टेप में अपन आ, क्या करेंगे, इसके अंदर ये जो बड़ा वाला है ना 45 डिग्री वो ले लेंगे। तो मैं बिना किसी ज़्यादा उसके टेन पैंतालीस डिग्री बराबर लंब बटा आधार, तो लंब ये क्योंकि 45 डिग्री पूरा वाला है, ध्यान देना ये ये वाला, तो लंब तो इसका यहाँ से यहाँ तक हो गया, यानी कि सिक्स प्लस एच है ना, ये सिक्स प्लस एच, और आधार कितना है ये एक्स। ध्यान देना जब कभी 45 डिग्री आए तो सीधा यहाँ पर ये एक लिखा, H plus six upon x, यानी कि आपके x बराबर क्या आ गया h प्लस सिक्स। इसको आप यहीं छोड़ दें। अब आप दूसरी बार क्या क्या करेंगे, तीस डिग्री वाला सेकेंड पार्ट, ये हो जाएगा टेन तीस डिग्री, ये भी लंब बटा आधार। तो अब इसकी बार इस कोण के लिए लंब यहाँ से यहाँ तक ये वाला इस लंबे ध्यान रखना, ये ए बी लंब है, तो ये कितना है एच, और इधर आधार जो है आपके कितना एक्स है, और आप टेन तीस का मान मैंने कहा था आपको टेबल याद रखनी पड़ेगी, एच बटा एक्स, ठीक है। तो इससे आपके ये एक्स तो इधर गुणा हो जाएगा, एक इंटू एक्स बराबर एच इंटू रूट तीन, तो इससे आपके एक्स बराबर क्या आ गया एच रूट थ्री, ठीक है। अब आप इस x की जगह ये रख दें समीकरण नंबर दो, दोनों x के मान है तो इसको और इसको बराबर कर लें, ठीक है, एक व दो से, तो h इंटू रूट तीन बराबर क्या होगा h प्लस सिक्स बराबर, इस h को इधर कॉमन ले लें आप, तो ये हो जाएगा रूट तीन माइनस वन बराबर छः, ठीक है। तो ये h बराबर छः बटा रूट तीन माइनस वन। आप इसको क्या करेंगे, परिमेयकरण कर लेंगे रूट तीन प्लस माइनस वन से, तो ये आपके हो जाएगा छः इंटू रूट तीन प्लस वन और नीचे हो जाएगा ये तीन माइनस एक। तो फाइनली आप इसको अब ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं करें, इसको h बराबर ये दो बचेगा, ठीक है, तो ये छः रूट तीन प्लस एक बटा दो, दो से ये कट जाएगा, तो तीन इंटू रूट तीन प्लस वन मीटर ये इसका आंसर हो जाएगा। आप अगर इसको रूट थ्री का मान अगर रखें तो रूट तीन बराबर होता है एक पॉइंट सात तीन दो, ठीक है। ये वैल्यू अगर यहाँ पुट करेंगे तो आपके h का मान जो आएगा वो तीन इंटू एक पॉइंट सात तीन दो प्लस एक, तो ये इससे h का मान आपके आएगा, इसको अगर आप सोल्व कर लें तो ये आ जाएगा आपके आठ पॉइंट उन्नीस मीटर लगभग, ठीक है। आप यहाँ पर ला करके आंसर छोड़ सकते हैं, एग्जाम में टाइम वेस्ट नहीं करें क्योंकि ये दो नंबर का प्रश्न है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फिर चलते हैं अपन अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन कह रहा है एक त्रिभुज एबीसी बनाइए जिसमें BC बराबर छः सेमी, ए बी बराबर पाँच सेमी और कोण एबीसी साठ डिग्री हो। फिर एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं त्रिभुज एबीसी की संगत भुजाओं की तीन बटा चार गुनी हो। बहुत ही सिंपल काम है, कोई विशेष बात नहीं है। आपको क्या करना है, एक त्रिभुज बना लेना। वो कैसे बनाएंगे आप, जैसे आ, ये आपने एक त्रिभुज बना दिया, ठीक है, और इसको लिखा आपने ए बी सी। अगर आप प्रकार का यूज़ करें तो ठीक, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, आप तो स्केल से एक सामान्य त्रिभुज इस नाप से आप बना दीजिए। और इसके अंदर कोण बी जो है वो आपके क्या है, साठ डिग्री है। अंदाज से बनाए तो कोई दिक्कत नहीं, चांदे से बनाए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर इसके अंदर क्या करें आप, ये बी सी छः सेमी है जो लिख देना यहाँ पे, और ए बी आपके पाँच सेमी है। अब यहाँ खास बात क्या है, ये आपके ध्यान रखना ए है, ठीक है। अब इसने जो कहा है कि जो त्रिभुज नया बनाना है वो अलग से नहीं बनाना, वो इसी में बनाना है। आपको यहाँ पर क्या करना, एक किरण बना लेनी है। मान लो इसको आपने एक्स नाम दे दिया, ठीक है। तो इसमें क्या करना, ये एक्स करने के बाद में, क्योंकि ये तीन बटा चार कह रहा है, तो आप इसके अंदर ये नीचे चार है, तो आप इसके अंदर एक, दो, तीन और चार टुकड़े ले लें। इसको आप नाम डाल दीजिए, ये बी है इसलिए इसको B one, B two, B three और बी फोर, ठीक है। और उसके बाद में आप इसको क्या करें, इसको आप इससे मिला लें, स्केल से मिलाना बिल्कुल, ताकि एकदम सही मिले, ठीक है। बहुत सारे क्या इससे वो इससे चाप कटवाते हैं वो ऐसे, तो वो आपको ज़रूरी नहीं, आप तो डायरेक्ट ये इससे इसको मिला लें। ये मिलाने के बाद में क्या करना आपको, तीन बटा चार की बात कर रहा है, ठीक है। तो तीन बटा चार का मतलब ये हुआ कि एक टुकड़ा ये, दूसरा ये और तीसरा ये, तो यानी एक, दो और तीन। आप यहाँ से, यहाँ से इसके समांतर एक रेखाखंड यहाँ खींच लेना, ठीक है, बिल्कुल ये टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए। और फिर जो कोण आपके ये बना हुआ है, ठीक है ना, वही कोण आप यह बना करके इसके समांतर आप ये बना लेना। तो ये आपके ए डैश और सी डैश, ये आपके एक नया त्रिभुज आ गया। तो आपका पुराना वाला फर्स्ट जो त्रिभुज है वो तो आपके है त्रिभुज ए बी सी, और दूसरा त्रिभुज जो है वो सेकंड वाला वो आपके त्रिभुज A dash B C dash हो जाएगा। और ख़ास बात क्या है कि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज A dash B C dash. ये आपको इसके अंदर काम करना है, दो नंबर में आपको इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। ये आपके इजी काम है। और आप थोड़ी सी खास खास इसके रचना के पद भी लिख लें कि पहले ये बनाया, फिर ये खींचा, फिर ये किया, फिर ये किया, जो जो किया है तीन चार बिंदु आप रचना के पद लिख लें, ताकि ये क्वेश्चन आपके एकदम पूरा लगे है, इसमें पूर्णता दिखे। ये आपके नवा क्वेश्चन है, ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं करना, बहुत ही ईजी काम है। अगला क्वेश्चन दसवां कह रहा है, आठ सेमी लंबा एक रेखाखंड ए बी खींची है, तो खींच देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप देखें क्वेश्चन नंबर दस, और आठ सेमी लंबा रेखाखंड खींचने के लिए कह रहा है, तो ये अपन ने खींच लिया, आठ सेमी लंबा, थोड़ा और लंबा कर दो इसको, आठ हो जाए पूरा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, चलो इसको नाम दे दो ए बी, और ये आठ सेमी हो गया। ए को केंद्र मानकर चार सेमी त्रिज्या का एक वृत्त बी को केंद्र मानकर तीन सेमी त्रिज्या का एक अन्य वृत्त बनाइए, यानी इसको आपको केंद्र मान करके एक आठ कितना चार सेमी त्रिज्या का एक वृत्त बनाना है। मतलब ये पूरा आठ है तो ये सेंटर में हो जाएगा चार, यानी ये यहाँ से एक वृत्त बन जाएगा आपके, ठीक है। थोड़ा टेढ़ा बन गया, आपको उससे बनाना है, कोई विशेष बात नहीं है। और इधर ये कह रहा कि तीन सेमी त्रिज्या का एक अन्य वृत्त बनाइए, तो तीन सेमी ये चार तक है, तो इधर पूरा चार बन रहा है, तो आपको यहाँ तीन सेमी यानी कि एक छूट जाएगा। तो आपकी बार जो अगला वृत्त बनेगा वो आपके ये इस तरीके से बन जाएगा। दो वृत्त बन गए, ये तो आपके तीन सेमी और ये आपके चार सेमी, ठीक है। मैंने हाथ से बनाया, राइट थोड़ा टेढ़ा बन गया है, लेकिन आप उससे प्रकार से बनाएँगे, पेंसिल प्रकार स्केल सब यूज़ करेंगे, ठीक है ना। टाइम वेस्ट, मैं आपको बता रहा हूँ कि टाइम वेस्ट नहीं करना, आपको काम क्या करना है बता रहा हूँ खाली, ठीक है। ये बना दिया। प्रत्येक वृत्त पर दूसरे वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखाओं की रचना कीजिए। क्या बात है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। तो इस वृत्त पर इसके केंद्र से इस आपको स्पर्श रेखा खींचनी है। अब इसके लिए क्या करोगे आप, आपको इसका समद्विभाजन करना पड़ेगा, ठीक है। तो समद्विभाजन क्या करोगे, प्रकार को आधे से अधिक खोला, ये चाप काटा, इधर से आधे से अधिक खोला, ये चाप काटा, तो ये आपके कहाँ मिलेगा, ये यहाँ मिलेगा, ध्यान देना। और वैसे भी ये चार है, चार तो सेंटर हो गया, चार चार, यहाँ से आपको एक वृत्त बनाना है, कुछ भी नहीं करना है। ये एक वृत्त बन गया, बिल्कुल इससे बनेगा पूरा, ये व्यास बन जाएगा, इसका ध्यान रखना। बस अब आपको इस, इस के इस बिंदु से इस पर खींचनी है, तो ये वृत्त कहाँ यहाँ काट रहा है, तो ये आप इसको इससे मिला दें, और इधर इस वृत्त की स्पर्श रेखा ये यहाँ से यहाँ मिला दें, तो ये जहाँ काट रहा था ये इससे मिला दिया, ठीक है। अब आपको इधर वापस कहाँ काट रहा है, ये यहाँ काट रहा है, तो आपको इससे भी मिला देना है। मैं पेन चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको आ, पता चल जाएगा। ये यहाँ से आप देखिए, ये वाला ये केंद्र है, तो ये आपके यहाँ से ये स्पर्श रेखा और इधर से भी आपके ये स्पर्श रेखा हो जाएगी, ये वाली, इन बिंदुओं से, ठीक है। तो इसने ओरिजिनली पूछा क्या है, इसने ये स्पर्श रेखाएं पूछी है, ये वाली ए से भी स्पर्श रेखा खींचनी है इस वृत्त पर, न बी से खींचनी है इस वृत्त पर, ठीक है। तो बी से जो स्पर्श रेखा हुई वो आपके कौन सी हो गई, ये वाली, ये और ये मिला है आपने, तो ये आपके स्पर्श रेखा, इधर आपकी ये स्पर्श रेखा। क्वेश्चन को समझना पड़ेगा तो आपके ये एकदम सही बनेगा। दो नंबर के लिए आपको एक जैसा जैसा ये कहा है वैसे वैसे अपने को करते जाना, सवाल सही हो जाएगा। क्वेश्चन इलेवन कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में डीई समांतर है बीसी, एडी बराबर एक सेमी, बीडी दो सेमी और त्रिभुज एबीसी और डीई एडीई के क्षेत्रफलों में क्या अनुपात है। तो आपको इसके अंदर क्या करना है, देखिए दो त्रिभुज दे रखे हैं आपके पास में। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है, इलेवन में ध्यान देना है कि त्रिभुज ए बी सी, ध्यान से देख लेना, ये आपके त्रिभुज ए बी सी और ये कह रहा है कि डी ई बी सी के समांतर, इस बी सी के समांतर आप यहाँ डी ई बना ले, ये आपके डी ई। इसने कहा कि ए डी एक सेमी है, बी डी आपके दो सेमी है, और ये कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी और ए डी के क्षेत्रफलों में क्या अनुपात है। अब यहाँ एरिया पूछा है, मैं आपको एक अक्सर एक सूत्र बोलता बताता हूँ कि त्रिभुज ए बी सी, पहले कौन ए बी सी है ना, हाँ, तो ए बी सी यानी कि एरिया ऑफ त्रिभुज A B C upon area of triangle A D E, दोनों ही समरूप त्रिभुज ध्यान देना, और इसलिए इनके क्षेत्रफलों का अनुपात जो है वो आपके क्या हो जाएगा, ए बी सी की भुजा पूरी कौन सी है, ए बी है, तो ये ए बी स्क्वायर, और त्रिभुज इसकी भुजा कौन सी है, ए डी, तो ये ए डी स्क्वायर। और इसने यही पूछा कि क्षेत्रफलों का अनुपात, आपको कुछ भी नहीं करना, ए बी स्क्वायर, तो ये ए बी कितना है, एक प्लस दो है ना, ये देखो एक और दो, ए बी पूरा एक प्लस दो, तो ये आपके तीन हो गया स्क्वायर, और ए डी कितना है एक, तो ये एक स्क्वायर, यानी कि आंसर क्या आएगा नौ बटा एक, यानी कि नौ अनुपात एक। इतना सा काम इसमें करना है। और ये वाला कॉन्सेप्ट तो आपको वो बिल्कुल छोड़ेगा ही नहीं, एग्जाम में पूछा ही जाएगा बिल्कुल, इसलिए आप ये सूत्र आप ठीक से याद कर लें कि समरूप त्रिभुज है अगर दोनों, तो area of triangle A B C upon area of triangle A D E बराबर A B square upon A D square. ये आपके क्वेश्चन है सिंपल सा बिल्कुल। फिर आप देखें अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ये कह रहा है कि एक वृत्त के त्रिज्य खंड का परिमाप इकतीस सेमी है, यदि वृत्त की त्रिज्या 6.5 सेमी है तो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। सिंपल सा सवाल पूछा बिल्कुल। देखिए L plus two R equal to इकतीस दे रखा है, त्रिज्य खंड है, ये आपके थीटा है और ये आपके एक त्रिज्य खंड हो गया, ठीक है, ये त्रिज्या, ये त्रिज्या और ये आपके एल हो गया, और ये इस पूरे का परिमाप इसने दे रखा है इकतीस। देखिए क्वेश्चन का लेवल थोड़ा हाई है, ये सीबीएसई वालों के अंदर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें जैसे ये वाला क्वेश्चन था डायग्राम वाला, तो ये भी ऐसे सीबीएसई के अंदर ही पूछे जाते हैं, तो आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। इसने कहा कि वृत्त की त्रिज्या कितनी 6.5 सेमी है, तो आप इसके अंदर 6.5 सेमी लिख लें, दो इंटू छः पॉइंट पाँच बराबर इकतीस, तो एल प्लस साढ़े छः और साढ़े छः कितने, बारह न एक तेरह बराबर इकतीस, तो ये एल बराबर हो जाएगा इकतीस माइनस तेरह, तो आपके एल कितना आ गया, ग्यारह में से तीन गए तो आपके कितने बचे ये, ग्यारह में से तीन गए तो आ, कितने चार है ना, आठ है ना, आठ और ये एक, तो एल आपके कितना आ गया, चाप की लंबाई अठारह। बस अब तो आपको कुछ काम ही नहीं है, आपको मालूम होगा चाप की जो लंबाई क्या होती है, एल बराबर pi r theta upon three sixty, तो पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान आपके कितना दे रखा है ना छः पॉइंट पाँच, और थीटा आपके इसके अंदर कितना है दे नहीं रखा, ज्ञात करना पड़ेगा, एल दे रखा कोई दिक्कत ही नहीं है। तो छः पॉइंट पाँच इंटू थीटा थ्री सिक्सटी बराबर एल का मान कितना अठारह, ठीक है। तो ये आपके क्या हो जाएगा बाईस इंटू छः पॉइंट पाँच इंटू थीटा बराबर अठारह इंटू तीन सौ साठ, तो ये थीटा बराबर क्या हो जाएगा अठारह इंटू तीन सौ साठ बटा बाईस इंटू छः पॉइंट पाँच। इससे आपके थीटा का मान जो भी आएगा आप रहने देना। फिर आप इसके अंदर क्या करें, जो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल है ए, ए बराबर वो pi r square theta upon three sixty, और इसके अंदर आप ये मान रख देंगे आप बाईस बटा सात, आर का मान छः पॉइंट पाँच, छः पॉइंट पाँच, और थीटा आपके जो भी ये पूरा लिखना पड़ेगा अट्ठारह इंटू तीन सौ साठ बटा बाईस इंटू छः पॉइंट पाँच, और इसके नीचे आपके थ्री सिक्सटी। ध्यान रखना, देखो ये इससे कैंसिल हो जाएगा आपके, है ना। देखिए यहाँ ये गलती कर दी, यहाँ पर 180 होता है, ठीक है ना, गड़बड़ हो गया यहाँ पे, मेरे को लगा क्या बात हो गई, तो ये आपके 180 है, ठीक है। तो ये 180 से इससे दो बार कट जाएगा, 6.5 से ये कटा, 22 से ये 22 कटा, ठीक है। अब आपकी ये जो संख्या बच रही है कितनी बच रही है, छः पॉइंट पाँच अट्ठारह बटा दो, ठीक, इसको गुणा करोगे तो आपके जो भी है आंसर आ जाएंगे। लेकिन आपको बताऊं मैं कि ये मैंने जानबूझ करके आपको इतना लंबा किया है, ठीक है, आपको ये सब करना ही नहीं है, ये सब सही है, आंसर सही है, ध्यान देना ये इसके अंदर ये पूरा सही आंसर है, ध्यान देना ये, ठीक है। लेकिन मैं इसको मना कर रहा हूँ कि ये नहीं करना आपको। क्यों नहीं करना? क्योंकि हमारे पास में एल और आर आ चुका है और इसने क्या पूछा था, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। तो सीधा सीधा त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का जो सूत्र होता है, मैं आपको बता दूं, मैं अलग पेन यूज़ कर लूं। देखिए ए बराबर होता है एक बटा दो इंटू एल इंटू आर, एक बटा दो, और एल का मान आपके कितना है अठारह, और त्रिज्या कितनी छः पॉइंट पाँच, तो दो से इसको काटा कितनी बार, नौ बार, नौ का इससे गुणा कर लो, बस ये आपके आंसर है। कितना आएगा, नौ छः चौपन, लगभग ये अट्ठावन पॉइंट छः सेमी स्क्वायर आंसर आएगा, ठीक है। ये भी सही था, लेकिन आपको इसके अंदर नहीं पढ़ना, आपको ये सूत्र याद रखना है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ए बराबर एक बटा दो इंटू एल आर। एल क्या, चाप की लंबाई, आर्क लेंथ, और ये रेडियस है, ध्यान देना। अगला क्वेश्चन है तेरहवा, दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन सत्ताईस सेमी क्यूब है, तो संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है, प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए दो घन, दो घन जो है इसके अंदर इसने पहले दे दिया कि प्रत्येक का आयतन 27 सेमी है, यानी आपके आयतन बराबर 27 सेमी क्यूब और आयतन होता है भुजा क्यूब बराबर 27, तो ये एल बराबर क्या हो जाएगा आपके तीन सेमी, यानी ये आपके एल हो गई। अब क्या कर रहा है कि ये इन दोनों को संलग्न फलकों को जोड़ रहा है, तो इससे ये क्या बन जाएगा आपके एक घनाभ बन जाएगा। समझने वाली बात है, ध्यान देना ये इस तरीके से। तो अब की बार ये तीन प्लस तीन छः हो जाएगा, छः सेमी, ठीक, बाकी ये तीन ही रहेगा और ये तीन ही रहेगा। तो अब ये क्या बन गया आपके घनाभ हो गया, ठीक है। और घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है ना, टोटल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, दो into L B B H plus H L, ठीक है ना। तो ये आपके क्या बन जाएगा, ये आपके लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों के मान रख दिए मैंने, छः इंटू तीन, तीन इंटू तीन और तीन इंटू छः। तो कुछ नहीं, ये दो, छः त्रे अठारह, नौ और ये अठारह, बस इसको आप हल कर लें, ये आपके 135 सेमी स्क्वायर आ जाएगा इसका आंसर। बिल्कुल सिंपल सवाल है। अगला क्वेश्चन चौदह कह रहा है कि 2.5 सेमी त्रिज्या का एक गोला पानी से आंशिक भरे एक बेलनाकार बर्तन में डाला जाता है। बर्तन के आधार की त्रिज्या पाँच सेमी है। यदि गोला पूर्णतः पानी में डूबा हो तो पानी का स्तर कितना ऊपर उठेगा। देखिए ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले ध्यान रखो, एक तो गोला, दूसरा बेलन है, ठीक है। तो ये आपके चौदह क्वेश्चन, तो आपके इसके अंदर क्या होगा, गोले का आयतन बराबर क्या हो जाएगा, बेलन का आयतन। गोले का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब और बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच. ध्यान रखना आर दोनों चेंज कर देना, ये आपके पाई से पाई कैंसिल, ठीक है, और ये बन जाएगा फोर आर क्यूब और तीन चला जाएगा उधर तीन आर स्क्वायर एच. अब यहाँ गोले की त्रिज्या, ये बेलन के आधार की त्रिज्या, बर्तन जो है ना बेलनाकार उसका, और ये बेलन की ऊंचाई, ध्यान देना। तो इसने पूछा कि गोले की जो ढाई सेमी त्रिज्या का एक गोला है, यानी कि आपके पास ये तो हो गया चार इंटू आर की जगह हो जाएगा दो पॉइंट पाँच, दो पॉइंट पाँच, दो पॉइंट पाँच बराबर तीन इंटू इसमें बर्तन के आधार की देर की त्रिज्या पाँच सेमी, ठीक है। तो ये पाँच इंटू पाँच और ऊंचाई कितना ऊपर उठेगा तो एच अपने को ज्ञात करना, मतलब आपको एच निकालना तो सीधा सीधा ये तीन नीचे, पाँच नीचे, पाँच नीचे और ये चार, पच्चीस, पच्चीस, पच्चीस और नीचे मैंने सबका पॉइंट हटाया तो ये दस, दस, दस यानी हज़ार हो जाएगा। अब आप इसको काट लें, कट रहा हो तो ये पाँच इंटू पाँच से एक पच्चीस तो गया, ठीक है, और इसमें ये पच्चीस है तो ये पच्चीस चौके सौ चालीस हो जाएगा, इस चार से इसको काट दो दस हो जाएगा, ठीक है। अब एक पच्चीस बच रहा है तो आप भले इसको हल कर लें।
यानी पाँच से तो काटे दो इसको पाँच बार, ये दो बार, तो आपके उत्तर कितने हो गए पाँच बटा छः सेमी, तीन दूनी छः सेमी, बस ये आंसर है इसके, ठीक है। ये आपके दो नंबर अपनी जेब में। फिर अगला क्वेश्चन कह रहा है पंद्रहवा, निम्न बंटन का कल्पित माध्य मानकर एक्स बार ज्ञात कीजिए, यानी कि माध्य निकालना है। तो कल्पित माध्य में बहुत इजी काम है, मैं आपको इसको फटाफट जरूरी जरूरी सूचनाएं लेकर के आपको बता देता हूँ। देखिए ये वर्ग अंतराल दे रखा दस से पच्चीस, पच्चीस से चालीस, आपको यूं के यूं पेपर से उतार लेना है पर इनका माध्य निकालना है, ठीक है। ये इसके अंदर इसने माध्य नहीं दे रखा, ध्यान रखना। तो इन सब के माध्य यानी इन दोनों को जोड़ो और आधा करो, इन दोनों को जोड़ो आधा करो, इन दोनों को जोड़ो आधा करो, ये सबको जोड़ के आधा करके ना इनके सामने लिखना है। ये देखिए मैंने इनके माध्य लिख दिए, आधे जोड़ के आधा करके लिख दिया। ये बारंबारता दो तीन सात पाँच छः यहाँ से दे रखी है, ये यहाँ से लिखनी है। और अब इसके अंदर आपको क्या करना है, कल्पित माध्य मानना है, ठीक है। तो कल्पित माध्य इसके अंदर आप कोई भी इनमें से बीच की संख्या ले लो, मान लिया जाए ये आप सैंतालीस पॉइंट जो पाँच है ना, इसको आप कल्पित माध्य ए मान लें, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ डी आई निकालना है, तो वो एक्स माइनस ए हो जाएगा। एक्स माइनस ए मतलब कल्पित माध्य में से आपको यानी ए को इन सब एक्स में से घटाना है। तो ये सत्रह पॉइंट पाँच में से इसको सैंतालीस को घटाना, ऐसे सबको इन सभी को किसमें से घटा, इन सब में से क्या घटाना आपको, सैंतालीस पॉइंट पाँच घटाने हैं। तो यहाँ से यहाँ तक तो माइनस में आएंगे, फिर आपके ये प्लस में आएंगे। तो मैं डायरेक्ट इसको घटा के लिख देता हूँ। ये मैंने घटा के लिख दी है, माइनस तीस माइनस पंद्रह जीरो, है ना, कोई विशेष बात नहीं है, सिंपल काम है, आपको समझ में आ रहा होगा मेरे हिसाब से। ये हो गए हमारे, ठीक है। अब इसके अंदर क्या करना है, ये आ चुके हैं, आप इनको अलग जोड़ लें, ठीक है ना, इनको आप अलग जोड़ लें और इनको अलग जोड़ लें, माइनस वालों को अलग जोड़ लें। तो ये कितने हो गए पैंतालीस, और ये जोड़ने से पहले आपको इनको F A I into D I गुणा करना है। गुणा करोगे तो तीस दूनी साठ माइनस के पंद्रह तिया पैंतालीस माइनस के सात से जीरो से गुणा किया जीरो, पंद्रह पंद्रह पिचहत्तर और छः तरी अठारह और पैंतालीस साता सात पंद्रह पैंतीस, सात चौक अट्ठाईस, उनतीस तीस इकतीस, ये आपके इसके अंदर आ गए। अब अपने को क्या करना कि इन सब का जोड़ करना, एक तरह से बीजी हो गए। तो प्लस वालों को अलग जोड़ लो, माइनस वालों को अलग जोड़ लो। तो इनको अगर अलग जोड़ोगे तो ये कितना आ रहा है देखो, माइनस में तो आ रहा पाँच, छः चार दस, और इनको अलग जोड़ोगे तो कितना आ रहा पाँच सौ सत्तर, ठीक है। आप इसमें से इसको माइनस कर लो तो आपके sigma F I D I क्या आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा आपके इसमें से इसको माइनस कर लें, ये आ जाएगा आपके चार सौ पैंसठ। हमारा काम हो चुका है, ध्यान देना, ठीक है। तो अब आपको इसके अंदर जो माध्य, ये तो काम हो चुका है, और आपको माध्य एक्स बार निकालना है तो वो हो जाएगा आपके ए प्लस, हम चाहते तो इसको पंद्रह से भाग भी लगाते लेकिन भाग इसमें पूरा जाता नहीं, इसलिए अपन एच में नहीं कर रहे हैं, खाली ये लिखेंगे sigma F I D I upon sigma F I, ठीक है। तो ये ए तो आपने कितना लिया था सैंतालीस पॉइंट पाँच और sigma F I D I कितना आ रहा चार सौ पैंसठ, और इसमें सिग्मा एफ आई यानी कि इन सभी का जोड़ आपके है ना, ये जो एफ है ना इन सब का जोड़ कितना आ रहा आपके देख लो, ये आपके आ रहा है सिग्मा एफ आई, इनको जोड़ो तो ये सात और छः तेरह ने पाँच अठारह और सात पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस, तीस आ रहा, ठीक है ना। तो आपको तीस का इसके अंदर भाग लगाना, ये एज it is रहेगा, और अब इसमें भाग लगाओ तो तीस का इसमें भाग लगाए तो कितना आएगा, अलग से लगा देना इसमें, ये आएगा पंद्रह पॉइंट पाँच। बस इन दोनों को आप जोड़ लें तो ये पाँच ने पाँच दस का जीरो, सात पाँच बारह ने एक तेरह, चार ने एक पाँच ने एक छः, तिरसठ, ये इसका कल्पित माध्य से माध्य आएगा, सही आंसर इसका, ठीक है। ये आपके दो नंबर का क्वेश्चन, आपको वहाँ क्वेश्चन, ये क्वेश्चन ये पॉइंट वाली संख्या नहीं आएगी, सिंपल आ जाएगी, ध्यान देना। क्वेश्चन सोलह कह रहा है कि एक डिब्बे में पांच लाल है ना, फाइव रेड प्लस आठ सफ़ेद, तो आठ वाइट प्लस चार हरे, फोर ग्रीन, तो आपको कुल निकाल लेने हैं, तो पाँच और आठ तेरह, तेरह और चार सत्रह, ये आपके हो गए कुल परिणाम, ठीक है, सत्रह। इस डिब्बे में से एक कंचा यादृच्छिक निकाला जाता है, तो इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाला गया कंचा हरा नहीं है, तो आपको इसमें जो अनुकूल परिणाम है, ध्यान देना, अनुकूल परिणाम ध्यान रखना, अनुकूल परिणाम कितने आ गए, हर प्रायिकता के सवाल में कुल परिणाम और अनुकूल परिणाम निकालने हैं, तो कुल तो आपके सभी जोड़ लो तो सत्रह आ गई, और अनुकूल परिणाम कितना है, हरा नहीं है, हरा नहीं मतलब क्या बच गया, लाल और सफ़ेद, यानी कि आठ पाँच तेरह हो जाएगा, आठ प्लस पाँच बराबर तेरह। अब इसमें हरे वाले को अपन ने हटा दिया है, चार को शामिल ही नहीं किया है, ठीक है। तो प्रायिकता क्या हो जाएगा, हरा नहीं बराबर, सूत्र क्या होता है इसका, अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम। तो ये आपके अनुकूल परिणाम तेरह और कुल परिणाम सत्रह, ये आपके तेरह बटा सत्रह इसका आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल सा काम, ये आपके दो नंबर अपनी जेब में। तो ये आपके खंड बी वाला जो है पूर्ण हो गया है। आप इसको देखें, लगभग थोड़ा वीडियो 40 मिनट के आसपास बन गया है, लेकिन आपके क्वेश्चन ऐसे ही बनेंगे, आप इजी वे में ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को देखें, समझें। आपको अगला खंड पार्ट जो है इसका सी है ना, खंड जो अगला वाला है ये वाला खंड स वाला, वो आपको मैं अलग से बाद में करा दूंगा। यहाँ तक आप इसको कंप्लीट करें। थैंक्स।